कहते हैं स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मन का वास होता है, लेकिन हम कैसे स्वस्थ रहें ये बहुत बड़ा सवाल है। नमस्कार दर्शकों, मैं ज्योति शर्मा बेहद स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे बेहद विशेष कार्यक्रम upchar aapke dwar। हमारे इस कार्यक्रम के माध्यम से हम आपको बताते हैं कि किस तरह से आप अपने जीवन में जो बीमारियां चल रही हैं, जिन बीमारियों से आप जूझ रहे हैं, आप उन बीमारियों का आयुर्वेदिक इलाज कर सकते हैं और आयुर्वेद किस तरह से आपके जीवन के जो रोग हैं, आपके साथ जो परेशानियां हैं, उन्हें दूर कर सकता है। इस विषय में हम आपको तमाम जानकारी देते हैं और आज इस विषय पर तमाम जानकारी के लिए इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आयुर्वेद रत्न वैद्य anilsharma जी आरएमपी। तो चलिए मिलकर स्वागत करते हैं अनिल जी का। अनिल जी, बहुत स्वागत करूंगी कार्यक्रम में आपका।
स्वागत है आपका इस कार्यक्रम में।
जी तो बिल्कुल दर्शकों, कार्यक्रम की शुरुआत करें, लेकिन सबसे पहले आप सभी को बता दें कि अगर आप भी माइग्रेन या acidity, गैस जैसी समस्याओं से जूझ रहे हैं और आप लाख प्रयास करने के बाद भी ठीक नहीं हो पा रहे हैं, समझ ही नहीं पा रहे हैं कि क्यों आपको ये समस्याएं, ये बीमारियां हो रही हैं, तो आप लगातार टीवी स्क्रीन पर जो नंबर फ्लैश हो रहे हैं, आप इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं, वैद्य जी से बात कर सकते हैं और जो भी समस्या आपके साथ है, जो भी रोग आपके साथ है, उस रोग के बारे में और साथ ही उस बीमारी के बारे में तमाम जानकारी आप पा सकते हैं। हमारे आज के इस एपिसोड में हम बात करेंगे गैस यानी acidity के बारे में। क्यों होती है गैस, किन कारणों से होती है, किस तरह से ठीक किया जा सकता है, इस विषय पर चर्चा करेंगे। तो वैद्य जी, बात करेंगे गैस और acidity के बारे में, लेकिन सबसे पहले अगर बात की जाए आपके बारे में, तो कितने समय से आप प्रैक्टिस में हैं और कैसे आप लोगों का इलाज करते हैं, कैसे जो उनके रोग हैं, उनकी बीमारियां हैं, उन्हें दूर करते हैं, इसके बारे में जानना चाहूँगी।
देखिए, मेरा अनुभव 29 साल से आयुर्वेद में, लोग धीरे-धीरे अनुभव करते हैं, लेकिन मैंने बहुत जल्दी अनुभव किया गैस acidity के विषय में भी। और गैस एसिड, अगर एसिड बॉडी में ज़्यादा है, देखिए गैस, वात, पित्त, कफ तीनों ही बॉडी को ज़रूरत है इनकी, और जहाँ इनका संतुलन बिगड़ा, डमाडोल हुआ, तो आपको पेट की समस्याएं खड़ी होती जाए, चली जाएंगी, जिसमें आपको गैस हो जाएगी, एसिड हो जाएगा, कॉन्स्टिपेशन भी हो सकता है। वो क्यों होगा? क्योंकि हमारा आहार लेने का तरीका ठीक नहीं है। किस समय लेना है, कैसे लेना है, पानी कब पीना है, वो लोगों को नहीं पता, जिस कारण से गैस और acidity की समस्या आजकल 70% लोगों को उत्पन्न हो रही है।
जी तो वैद्य जी, जैसे कि आपने कहा कि गैस और acidity की समस्या हमारे आज के समय में लोगों को हो रही है, तो सबसे पहले तो कारण की बात करूं तो क्या कारण है, इसके बारे में जानना चाहूँगी।
कारण आपने पूछा, बहुत बड़ा कारण है।
जो कि जो चिकित्सक हैं रोगी को बताते नहीं। उस कारण को ही हम अगर हम समझ लें, जो खाली पेट चाय पीते हैं, सत्तर परसेंट लोग खाली पेट चाय पीते हैं, उसके साथ कहते हैं हम दो बिस्कुट खा लेते हैं। नहीं, आपको खाली पेट चाय बिल्कुल बंद करने पड़ेगी। वो सबसे बड़ी समस्या acidity की है और उसके बाद गैस की समस्या है।
तो वैद्य जी, अगर बात की जाए गैस को ठीक करना है और हमें इस बीमारी को दूर करना है तो हमें किन किन चीज़ों का खाने में परहेज करना चाहिए, किस तरह से हमें अपनी जीवन शैली करनी चाहिए, किस तरह से हमें किन विशेष बातों का ध्यान रखना चाहिए, मैं चाहूँगी आप इसके बारे में ज़रूर बताएं।
देखिए, इसमें एक सबसे महत्वपूर्ण बात मैंने बताई, कारण आपने जाना, खाली पेट चाय। अब उसका कारण मैं बताता हूँ खाली पेट का। अगर आप दूध वाली चाय पीते हैं सुबह और रात का खाने का एसिड हमारे खड़ा हुआ है और उसके ऊपर हम चाय पीते हैं या बिस्कुट के साथ लेते हैं, अंदर जाके दूध फटता है और उसके साथ जो चाय की पत्ती है उसका एसिड पानी का, उसने तेजाबी मात्रा बढ़ा दी, एसिड को बढ़ा दिया, तो वो एसिड जितना खड़ा था उसने आप, आपने उसको दो गुना और कर दिया, जिस कारण से आपको यहाँ पर जलन होने लगी छाती पर, और एसिड खड़ा हुआ उसने पाचन को कमज़ोर कर दिया, पाचन कमज़ोर हुआ आपका तो गैस उत्पन्न हो गई। अब मिश्रण देखिए, एसिड गैस, और पाचन खराब हो गया, खाना अधकच्चा रह गया बॉडी में, तो आपको कॉन्स्टिपेशन की समस्या खड़ी हो गई। तो हमें सबसे बड़ा कारण जो है खाली पेट चाय। अब उसके बाद जिनको एसिड ज़्यादा बनता है उनको खट्टे पदार्थ से बहुत दूर रहना पड़ेगा। खट्टे पदार्थ कौन से? जो आप बाज़ारों में खा रहे हैं, एसिड वाले खा रहे हैं, तेजाबी खा रहे हैं। खट्टे पदार्थ खाने आप घर के खाइए, नींबू का अचार घर का खाइए, बाहर का नहीं खाइए। कोई भी अचार आप घर का खाइए, अच्छी तरह पका हुआ होने चाहिए, उसमें एसिड की मात्रा प्राकृतिक रूप से बनेगी, वो आपको लाभ पहुंचाएगी। लेकिन बाहर का जो एसिड वाला है वो आपको नुकसान देगा, जिस कारण से आपके शरीर में अनईजीनेस सी रहेगी और गैस और एसिड बनेगा तो आपकी बॉडी में दर्द भी रहेगा, कभी कहीं कभी कहीं कभी कहीं, और गैस एसिड बना रहेगा, अनईजीनेस रहेगी आपको, आपकी दिनचर्या बिगड़ जाएगी, बिल्कुल काम करने की इच्छा नहीं रहेगी, आपका सारा दिमाग या तो पेट पे लगा रहेगा, या जलन पे लगा रहेगा, या दर्दों में लगा रहेगा, चिड़चिड़ापन रहेगा, काम में आपके रुकावट खड़ी होती जाएंगी। तो ये कारण है जिसको आपको संभलना पड़ेगा। कैसे संभलना है? आपको अपने खाना खाया और उसके आधा घंटे बाद, एक घंटे बाद आप पानी पीजिए। जैसे अग्नि के ऊपर हम पानी डाल देते हैं, बुझ जाती है, तो अध कच्चे भी वहाँ चीज़ें रह जाती हैं। तो हमें अपने खाने को अध कच्चा नहीं रखना है, और पचेगा कैसे? आप एक डेढ़ घंटे तक पानी ना पिए, कोई समस्या नहीं। अगर ज़रूरत पड़ती है तो आप पानी पिए, एक घूंट दो घूंट। ये नहीं कि आपने आधा गिलास, बहुत से लोग मैंने ये देखा गया है कि एक कौर खाते हैं और पानी पीते हैं, वो कहते हैं अंदर ही नहीं जाता, तो उनको ज़्यादा समस्या खड़ी होती है। और ये भी देखा गया है कि उनके पेट आगे और निकल आए हैं, तो ये भी एक पेट निकल आना, फिर उसको कम करना, कैसे कम करना, फिर तो बड़ा मुश्किल हो जाता है। दर्शकों, मैं अपने दर्शकों को यही बताना चाहूँगा कि एसिड को 75% आप बॉडी से कम कर सकते हैं। थोड़ा सा परहेज, परहेज मैंने आपको बता दिया, मैं फिर से बता देता हूँ। खाली पेट चाय बिल्कुल निषेध है। हम बिस्तर से उठे, चाय पी, या कुल्ला नहीं किया, चाय पी, दो बिस्किट खाए, वो भी बॉडी में एसिड को बनाएगा। तो आप चाय छोड़िएगा। मैं तो ये कहूँगा आप ज़्यादा पानी भी मत पीजिए बिस्तर से उठ के, आधा गिलास जितना बॉडी मांग रही है उतना पानी पिए, जिससे आपका खाना पचे और आपकी acidity की समस्या जितनी बॉडी में ज़रूरत है उतनी ही रहेगी। अगर ज़्यादा हो गई तो आपको परेशानी होगी।
जी, तो बिल्कुल दर्शकों, उपचार अब आपके द्वार है और आपको कुछ नहीं करना, लगातार टीवी स्क्रीन पर नंबर फ्लैश हो रहे हैं, नंबर्स पे फ़ोन कर सकते हैं, वैद्य जी से बात कर सकते हैं। और अगर आप भी acidity या गैस जैसी समस्याओं से जूझ रहे हैं, आपको लगातार ये समस्या बनी रहती है, बीमारी बनी रहती है, परेशान हैं आप, तो क्या कारण है ये भी जान सकते हैं, परहेज क्या करना है ये भी आपको वैद्य जी ने बताया। इसके साथ ही दवाई के बारे में भी हम बात करेंगे। अगर वैद्य जी बात की जाए दवाई की, गैस और acidity की अगर दवाई की बात की जाए तो क्या दवाई है, किस तरह की दवाई है, किस तरह से काम करती है, कितने महीने में इसका रिजल्ट हमें देखने को मिलेगा, इसके बारे में जानना चाहूँगी।
जी देखिए, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया, कितने महीने का। मैं महीनों की बात नहीं करता, मैं तो दिनों की बात करता हूँ।
हम्म।
आप जो दवाई लेंगे मात्रा बहुत कम है और उसको आपको एक ग्राम मात्रा है, आप दो लीटर या ढाई लीटर पानी में मिलाइए, कम से कम आधा लीटर पानी या उससे कम। सुबह खाली पेट आधा कप ले सकते हैं, पूरे दिन में ले सकते हैं या तीन चार बार में ख़त्म कर सकते हैं। तो उससे आपके एसिड में पहले ही दिन से आराम महसूस होगा, जलन कम होगी। जो मिचली हो रही है, जो उल्टी शिकायत एसिड की वजह से खाना ऊपर आ रहा है, वो एसिड, वो क्षारयुक्त चीज़ अंदर जाके आपके लवण को, एसिड को मीठा कर देगी, आपके जलन को कम कर देगी। साथ में वही दवा आपके पाचन को भी बहुत अच्छा करेगी। ये भी देखा गया है हमने कई रोगियों पे कि वो कहते हैं हमारा पेट बड़ा अच्छा साफ हो जाता है इस दवा से, जबकि मात्रा बहुत कम है। आप उसको दवा पानी में मिलाएंगे तो आपको टेस्ट भी नहीं आएगा। तो उसमें छोटा बड़ा सब हर एक कोई ले सकता है आराम से। और आप पाँच दिन में या दस दिन में आप देखेंगे कि आपको कितना आराम आएगा। मेरा कहना उचित नहीं है, मुझे मालूम है कितना आराम आएगा, पाँच दिन में कितना आराम आएगा, दस दिन में आपको कितना आराम आएगा। आप औरों को बताएंगे नहीं वो दवाई अच्छी है, हम गोली खाते हैं वो सटकी नहीं जाती, हम पानी पीते हैं पानी की तरह पीते हैं, इसमें स्वाद नहीं आता, लेकिन हमारे को आराम आ गया। लेकिन एक सबसे बड़ी चीज़ ज्योति जी, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैंने ऐसे रोगी भी देखे हैं, हमने लेडीज़ देखी हैं जो कि बहुत जगह घूम घाम के आई हैं, वो अपने दबाती हैं और डकार लेती हैं। उनसे पूछा मैंने ये क्या है, कहते ये हमारे ठीक ही नहीं हुआ, हमने कितना इलाज कराया, इसी मेडिसिन से, इसी आयुर्वेदिक औषधि से उनको इतना आराम पड़ा, उन्हें ताज्जुब हुआ, बहुत ताज्जुब हुआ। कहेंगे जो हम दवा खाते थे, खाली पेट खाते थे या डॉक्टर जो एडवाइस करते थे, हमने वैसे ही किया, लेकिन आज तक हमें आराम नहीं मिला मिला। और जो जिस दवाई ने पाँच दिन में दस दिन में हमें बहुत आराम डाल दिया, तो उन्हें बड़ी खुशी हुई इस चीज़ से। तो अनुभव प्रैक्टिस कर रहे हैं तो अनुभव है, पेशेंट आता है, उनकी क्या-क्या समस्याएं होती हैं, कैसी कैसी। एक दवा मैं आपको दर्शकों ये बताता हूँ, एक दवा अनेक जगह काम करती है, बशर्ते कि उसका साइड इफ़ेक्ट ना हो। लेकिन ये आयुर्वेदिक मेडिसिन है, इसका जीरो परसेंट साइड इफ़ेक्ट, मतलब कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, ये मैं पूर्ण रूप से आपको विश्वास दिलाता हूँ। तो ये है ज्योति जी।
जी वैद्य जी, जैसा कि आपने कहा कि किसी तरह का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, तो अगर अ, किसी भी व्यक्ति को कोई पुरानी बीमारी है या कोई ऐसी बीमारी है जो सीरियस बीमारी है लेकिन उसे गैस की समस्या भी बनती है, तो क्या वो अ, जो मरीज है, जो वो व्यक्ति है, क्या वो दवाई ले सकता है? इसके बारे में जानना चाहूँगी।
जी हाँ, कितनी भी सीरियस समस्या क्यों ना हो, वो इस दवाई को ले सकता है।
हम्म।
सिर्फ एक जना दवाई उसको मैं अलाउ नहीं करूँगा जिनके पथरी बनने की शिकायत है किडनी में, क्योंकि हमारी जो दवा है वो क्षारयुक्त है, वो कैल्शियम भी है अपने आप में, और कैल्शियम निषेध है, कैल्शियम नहीं लिया जाता, तो उनके लिए मैं परहेज बताऊंगा। बाकी किसी के लिए कोई दिक्कत नहीं है, कोई सा भी पेशेंट हो, आप बेधड़क उनको दवाई दे सकते हैं, उनको पूरा लाभ मिलेगा।
जी तो बिल्कुल दर्शकों, अगर आप भी दवाई मंगवाना चाहते हैं तो लगातार टीवी स्क्रीन पर नंबर फ्लैश हो रहे हैं, कॉल कर सकते हैं। अभी आप अपने लिए दवाई मंगवा सकते हैं। और इसके साथ ही अगर वैद्य जी से बात कर कर आपकी जो समस्या है उसके बारे में विस्तार से जानना चाहते हैं, अगर आप जानना चाहते हैं कि क्या कुछ परहेज करने हैं, तो भी आप वैद्य जी से बात करने के लिए नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं। वैद्य जी, समय का अभाव है, लेकिन जाते जाते मैं चाहूँगी कि आप हमारे सवाल का जवाब ज़रूर दें कि हमें गैस हुई, बाजार में बहुत सारे ऐसे चूर्ण आते हैं कि हम खाते हैं और हम ठीक हो जाते हैं, लेकिन फिर अगले दिन, अगली सुबह, अगली शाम को हमें दोबारा से गैस की समस्या हो जाती है। तो जो दवाई आप हमारे दर्शकों को देंगे, तो उस दवाई को जब हम खाएंगे तो क्या हमें थोड़े समय बाद ही वो दोबारा से वो गैस की समस्या आ जाएगी? इसके बारे में जानना चाहूँगी।
देखिए ज्योति जी, आप बहुत बड़ा सवाल खड़ा किया है और जानना भी बहुत ज़रूरी है।
आपने कहा बाज़ार में कितने ही चूरन हैं, हमारे पास पेशेंट मेरे पास जो खास तौर से जितने भी आए, मैंने उनसे यही सवाल किया गैस acidity वालों से कि आपने चूरन खाए आराम नहीं हुआ, या आराम हुआ तो अगले दिन चार दिन बाद। तो मैंने उनसे एक सवाल किया कि आप मुझे ये बताइए उसके बाद आपने साधारण भोजन लिया या फास्ट फूड खाया या खट्टे पदार्थ लिए या खाली पेट चाय ली आपने? तो उनका सवाल ये था कि हाँ जी हमने बदपरहेजी की। तो हाँ, अगर हम, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ दर्शकों को, आज शायद बहुत से नहीं बताते कि जिनके अधिक एसिड बनता है, एसिड इतना खतरनाक है, अगर ज़्यादा एसिड बनेगा जलन रहेगी, हर समय आप परेशान रहेंगे। ये एसिड आपकी आंतों में जख्म कर देगा, जख्म करेगा, समस्या खड़ी हो जाएगी, ऑपरेशन तक की नौबत आ सकती है। तो हमें जितनी मात्रा में एसिड चाहिए उस पर आप कंट्रोल करके दर्शक खुद कर रख सकते हैं, अपने खान पान पे कंट्रोल रखें। फास्ट फूड बिल्कुल अलाउ नहीं है जो हम अपने बच्चों को खिला रहे हैं। एसिड से अल्सर तक की शिकायत हो जाती है और अल्सर जब पेट में फट जाता है तो आप समझ सकते हैं कि आदमी भी ऊपर चला जाता है कभी कभार। तो कितने दुख की बात है दर्शकों, समझिए इस बात को। तो हमें खटाई का परहेज, एसिड, एसिड को ज़्यादा बनने नहीं देना, अपना साधारण भोजन खाइए, बाज़ार का कभी कभार खाइए, लेकिन मैंने ऐसे देखे जो बच्चे रोज़ाना मोमोज खाते हुए देखे हैं बाज़ार में, चाउमीन खाते हुए देखे हैं, आपके मैदे वाली चीज़ें जो कि हजम नहीं हो रही होती हैं, मालूम पड़ा खा लिया, इतने में कोई समोसा लेके आया, थोड़ा सा खा लेते हूँ, एक समोसा और खा लिया, तो वो पाचन क्रिया तो पाचन की तरह ही काम करेगी, लेकिन वो कहीं ना कहीं हमारे शरीर को भी नुकसान देती है।
जी। हम्म। हम्म। जी, बिल्कुल।
ज्योति जी
जी, तो बिल्कुल दर्शकों, सरल जीवन और सरल भोजन ही आपको स्वस्थ रख सकता है। और अगर आप चाहते हैं कि जो गैस की समस्या, acidity की समस्या आपको है और अगर आप इस बीमारी को दूर करना चाहते हैं तो लगातार टीवी स्क्रीन पर नंबर फ्लैश हो रहे हैं, नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं, अपने लिए दवाई ऑर्डर कर सकते हैं। और इसके साथ ही आपको क्या कुछ परहेज करना है, किस तरह से दवाई खानी है, इसके बारे में जानकारी पाना चाहते हैं तो टीवी स्क्रीन पर नंबर फ्लैश हो रहे हैं, वैद्य जी से भी बात कर सकते हैं। तो वैद्य जी, आप स्टूडियो में हमारे दर्शकों को बताया कि क्या कारण है गैस acidity होने के और क्या कुछ परहेज कर सकते हैं। इस तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद ज्योति जी, बहुत बहुत धन्यवाद दर्शकों का, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, तो बिल्कुल दर्शकों, हमारे आज के इस एपिसोड में हमने बात की कि किस तरह से हम अपनी गैस या acidity जैसी समस्या को दूर कर सकते हैं। तो आपको बताया वैद्य जी ने कि अगर आप भी चाहते हैं कि बीमारी जो है वो जड़ से ख़त्म हो जाए, ठीक हो जाए, तो आप दवाई खाएं और ये जो दवाई है ये किसी भी तरह का साइड इफ़ेक्ट आपको नहीं करेगी। जी हाँ दर्शकों, तो स्वस्थ जीवन और निरोगी काया बेहद ज़रूरी होती है और आप चाहते हैं कि आपका जीवन स्वस्थ रहे तो आप अपने भोजन को सरल बनाइए। तो हमारे आज के इस बेहद विशेष कार्यक्रम में बस इतना ही। मुझे दीजिए आज्ञा, नमस्कार।
Santvani दुख दाहनी सुखदायिनी।